एलओसी पर पाक commando के लिए काल बन रहे भारतीय सेना के जवान। 15 दिनों में पाकिस्तान के 10 commando को सेना ने किया ढेर। जम्मू कश्मीर से धारा 370 हटाए जाने के बाद से ही पाकिस्तान और भारतीय सेना के बीच सीमा पर तनाव का माहौल है। अपनी खींच निकालने के लिए पाकिस्तानी सेना लगातार सीज फायर का उल्लंघन कर रहे हैं। ऐसा कर वो भारत में आतंकियों की घुसपैठ कराना चाहते हैं, लेकिन भारतीय सेना के जवान भी पाक सेना की हर नापाक हरकत का करारा जवाब दे रहे हैं। दरअसल एलओसी पर भारतीय सेना किस तरह पाक सेना पर कहर बनकर टूट रही है, उसका अंदाजा इसी बात से लगाया जा सकता है कि बीते 15 दिनों में भारत के सुरक्षा बलों ने अपनी जवाबी कार्रवाई में 10 से ज्यादा पाक सेना के commando को मार गिराया है। सुरक्षा बलों से जुड़े सूत्रों ने बताया कि पाकिस्तानी आर्मी लगातार भारतीय सीमा पर दाखिल होने की कोशिश कर रही है। यही नहीं, सीमा पार से सीजफायर उल्लंघन भी किया जा रहा है ताकि भारत में आतंकियों की घुसपैठ कराई जा सके। लेकिन मुस्तैद आर्मी के जवान सिर्फ उसके मंसूबों पर पानी फेर रहे हैं, बल्कि 3 हफ्तों के भीतर ही उसके 10 commando भी ढेर कर दिए गए हैं। आपको बता दें कि हाल ही में ये खबर सामने आई है कि पाकिस्तान ने पिछले 15 दिनों में एलओसी के पास 100 से ज्यादा एसएसजी commando को भेजा है। आशंका जताई जा रही है कि पाकिस्तान भारत के खिलाफ कोई नई साजिश रच सकता है। बताया जा रहा है कि इन commando को घुसपैठ करने और भारतीय सेना के खिलाफ बैट कार्रवाई के लिए भेजा गया है। इसके अलावा खबर यह भी है कि पाकिस्तान पीओके में हथियार भी जुटा रहा है। साथ ही एलओसी के हर क्षेत्र में ब्रिगेड जमा की जा रही है। खबरों के मुताबिक पाक आर्मी का खास फोकस दाना और बाग सेक्टर में है। हालांकि लॉजिस्टिक और रणनीतिक रूप से ये क्षेत्र बेहद अहम है। इन ब्रिगेड्स के साथ हैवी आर्टिलरी भी इस इलाके में पहुंचाई जा रही है। खबरों की माने तो एलओसी पर हालात देखकर ऐसा लगता है कि जंग किसी भी वक्त शुरू हो सकती है। कुछ इसी तरह के बयान पाकिस्तान के हुक्मरानों की ओर से भी आ रहे हैं। एक दिन पहले ही पाकिस्तान के रेल मंत्री शेख राशिद ने भारत पाकिस्तान के बीच अक्टूबर नवंबर में युद्ध होने की भविष्यवाणी की थी। हालांकि भारतीय सेना एलओसी पर पाकिस्तानी सेना के किसी भी प्रयास को विफल करने के लिए हाई अलर्ट पर है। India News Viral की रिपोर्ट।